देश की प्रतिष्ठित दिल्ली यूनिवर्सिटी ने अपने पासिंग क्राइटेरिया में बदलाव किया है। क्या कुछ बदलाव हैं जिस पर स्टूडेंट्स को ध्यान देने की ज़रूरत है? ज़्यादा जानकारी बताने के लिए हमारे साथ जुड़ गए हैं dean of colleges प्रोफेसर बलराम पाणी ji. आइए उनसे बात करते हैं। सर, सबसे बड़ा कन्फ्यूजन यही हो रहा है कि पासिंग क्राइटेरिया में जो बदलाव हुआ है, क्या वो पासिंग परसेंटेज का बदलाव है? क्या परसेंटेज ज़्यादा लाने के लिए दिल्ली यूनिवर्सिटी कह रहा है?
नहीं, ऐसा ये न्यूज़ तो गलत है, लेकिन जो पासिंग मार्क है उसमें कोई चेंजेस नहीं है। एज इट इज़ आज वो 40% जो है पासिंग मार्क वही रहेगा। और इसका तो यूनिवर्सिटी लेवल पे ये तो ऐसा है आसानी से चेंज नहीं हो सकता है वो, तो इसलिए 40% है ही। और बाकी जो कन्फ्यूजन है आपका, जैसे कि आपने जो 63% जो कहा गया है वो 63% जो है एक्चुअली ये 63% ऑफ द क्रेडिट्स, मतलब कि फॉर एग्जांपल आप कैसे कर रहे हैं, हमारा टोटल क्रेडिट्स है 44 पर ईयर आपको पास करना है। हमने 44 क्रेडिट्स को पास करना है, तो उसमें हम कह रहे हैं कि मिनिमम आपको 28 क्रेडिट्स अगर पास कर गए तो आपने you will be promoted to the next level, तो आपने सेकेंड ईयर को और सेकंड सेमेस्टर को आपने पास कर जाओगे।
सर, क्रेडिट्स जो हैं वो किस तरह से डिफाइन हुए हैं, क्या वो वेबसाइट पर भी दिए गए हैं और किस तरह से क्रेडिट्स को कैलकुलेट स्टूडेंट्स करते हैं?
नहीं, ये क्रेडिट सिस्टम पूरा वेबसाइट से पता है और कॉलेज लेवल पे ही पता है। कॉलेज लेवल अगर किसी स्टूडेंट का कोई भी कंफ्यूजन है कि क्योंकि कोई कोर्सेस है वो 2 क्रेडिट का होता है, कोई क्रेडिट 4 क्रेडिट्स का होता है, तो इस तरह से क्रेडिट डिवीजन है। और वो क्रेडिट्स का जो क्लियर कट ये कॉलेज हमारे यूनिवर्सिटी वेबसाइट में है, कॉलेज का भी अपना लेवल पे है, कॉलेज का वेबसाइट में है। अगर कॉलेज का अगर आप चाहेंगे तो हम कॉलेज अथॉरिटी को कह देंगे कि वो नोटिस बोर्ड में भी एक है उसका क्रेडिट का कैसे डिवीजन होता है उसको कह के नोटिस बोर्ड में भी लगा देंगे। जो स्टूडेंट बेनिफिट होगा, जो लोगों को मतलब वेबसाइट नहीं चेक कर पाते हैं रोज़, उनको नोटिस बोर्ड लगाने के लिए भी हमने एक नोटिफिकेशन लगा देंगे कॉलेज वाले को भी।
प्रोफेसर पाणी, क्या ये हम कहें कि एक smart move है दिल्ली यूनिवर्सिटी का और क्या बाकी यूनिवर्सिटीज़ इस मूव से सीख सकते हैं?
नहीं, ये, ये हम कह सकते हैं ये तो smart move है दिल्ली यूनिवर्सिटी का, क्योंकि ये for the benefit of the students हमने ये मूव करवाया। क्योंकि पहले जो था 50% ऑफ द टोटल कोर्सेस, 50% ऑफ टोटल कोर्सेस में हमने कहते हैं कि एनी कोर्स आपने पास कर जाओ, तो वो एनी कोर्स करने पास करने से क्या होता था कि जो अपने मेन कोर्स है, जो कोर कोर्स है, डी एस सी है, GE है, ये रह जाता था। ये मेन कोर्स पास ना करके जो आपने जैसे कि ए ई सी, एस ई सी और वैल्यू एडेड कोर्सेज ये सारी पास करके वो स्टूडेंट प्रमोट हो जाता था। और धीरे धीरे क्या होता जो मेन कोर्सेज है वो पाइल अप हो जाता था। तो फिर आगे जो सेकेंड ईयर आगे की जो प्रमोट होता है स्टूडेंट, वो उसको बहुत बर्डन फील करता है। तो लेकिन वो बर्डन को हमने इजी करने के लिए हमने कह दिया कि अभी 28 जो क्रेडिट्स है, इसी 28 क्रेडिट्स के अंदर कोर कोर्स भी पास करना पड़ेगा कुछ, और आपने डीएससी भी कुछ पास करना पड़ेगा और प्लस जी भी कुछ पास करना पड़ेगा। और आप बाकी जो तीन कोर्सेज है A C, S E C, B S C, इसको आपने तो पास करना ही है, तो कॉलेज लेवल पे है ही है, पास कर ही जाएंगे। लेकिन साथ साथ आपने जो डीएससी और जी और कोर कोर्स पास कर जाओगे तो वो बर्डन नहीं रहेगा अपने नेक्स्ट लेवल पे।
अ, क्या सिर्फ बर्डन कम करने के लिए ऐसा किया गया है या फिर जो ज़्यादा महत्वपूर्ण कोर्स हैं उस पर स्टूडेंट्स का ध्यान ज़्यादा जाए और उनके लिए सहूलियत आगे जाकर रहे, इसको देखकर ये कदम लिया गया है?
नहीं, ये दोनों हैं, ये, ये दोनों हैं, क्योंकि एक तो कोर कोर्स और डीएससी और जी कोर्स पढ़ेगा और स्टूडेंट वो आगे जाएगा, उसको तो थोड़ा सा इम्पोर्टेंस रहेगा ही, और साथ साथ उसका बर्डन भी कम होते जाएगा। तो हमने दोनों लेवल किए हैं जो कि स्टूडेंट के लिए ही बेनिफिट है।
एग्जाम्पल के तौर पर अगर आ, हम स- आपसे सवाल पूछें, जैसे कि एक साल में अगर सात कोर्स हैं, सात पेपर्स हैं, तो कितना अनिवार्य होगा उसमें परसेंटेज लेकर आना?
नहीं, वो सात कोर्स नहीं, ऐसे नहीं, नहीं, अपने नहीं, क्रेडिट है, आपने क्रेडिट सिस्टम है। सपोज आपने दस क्रेडिट लिया, फॉर एग्जांपल आपने दस क्रेडिट का ट्वेंटी एट परसेंट कितना है, मतलब तीन क्रेडिट, तीन क्रेडिट आपने पास कर जाओ दस क्रेडिट से, और तीन पेपर मतलब आपने ट्वेंटी एट क्रेडिट, आपने ट्वेंटी एट पेपर्स लेना, सिक्सटी थ्री परसेंट है, सॉरी आपने सिक्सटी थ्री परसेंट है, मतलब कि आपने सिक्स क्रेडिट पास करना पड़ेगा।
और अगर कोई स्टूडेंट्स ऐसे करने में विफल रहता है फिर आगे क्या होगा?
नहीं, वो तो रिपीट करना पड़ेगा। हाँ, देखिए, आपने दस क्रेडिट से मिनिमम अगर सिक्स क्रेडिट अगर पास नहीं किए तो आपको फिर तो उसी प्रमोट नहीं हो पाएंगे। हाँ, पहले होता था।
बहुत शुक्रिया ABP NEWS से बात करने के लिए और तमाम डाउट्स क्लियर करने के लिए। देखिए, क्राइटेरिया में बदलाव ज़रूर किया गया है, लेकिन जैसा कि हमने पहले भी बताया आपको ABP NEWS के ज़रिए, जो पासिंग परसेंटेज है वो 40% ही पर पेपर है, उसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। जो तमाम बदलाव हैं वो क्रेडिट्स को लेकर किए गए हैं। कैमरामैन मनीष के साथ अजातिका सिंह, ABP NEWS, Delhi.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.